Hey guys, welcome to Competitive Exams Point. So guys, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे junior engineer civil का क्वेश्चन पेपर। ये जो एग्जाम है आपका ये आज ही हुआ है और इसका post code है 826। और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इसका जीके सेक्शन। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली मेरी जो भी वीडियोज़ हैं उनको आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ। तो चलिएगा शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है? तो इसका जो सही आंसर है आपका यह है ए अट्ठासठ लाख चौंसठ हज़ार छः सौ दो। तो ये जो इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है? तो सही जो आंसर है इसका यह है डी रेणुका। रेणुका सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है और सबसे बड़ी जो कृत्रिम झील है ये है Govind Sagar lake. Next question है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ देखिए, लदारचा उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो सही जो इसका आंसर है ये है B Lahaul Spiti. Next question है आपका, सुकेती हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? तो सही जो इसका आंसर है ये है ब्यास। सी जो इसमें आपका सही आंसर होगा। ये क्वेश्चन जो है प्रीवियस एग्जाम में भी आया हुआ है और ये क्वेश्चन भी आया हुआ है प्रीवियस एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, हिमाचल प्रदेश पहली बार केंद्रीय शासित प्रदेश के रूप में कब अस्तित्व में आया था? तो ये आया था 15 अप्रैल 1948 को। तो बी जो है इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भाखड़ा जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी कौन सी है? तो ये है बीबीएमबी। सी जो इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिंधु अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? तो यह है आपका बाथू में। बी जो इसमें आपका सही आंसर होगा। और बाथू कहाँ पड़ा? ऊना में पड़ा आपका बाथू। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिमाचल प्रदेश राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग ने किस वर्ष में कार्य करना प्रारंभ किया? तो इसका सही आंसर होगा यह है बी उन्नीस सौ नवासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कंट्री लाइफ पुस्तक किसने लिखी है? तो डी जो है इसमें आपका सही आंसर होगा नोरा रिचर्ड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 97, कौन सा महाजन पद आठ गणराज्यों वंशों का संघ था? तो ए वाजी जो है इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डोडरा क्वार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो एटी सिक्स का आपका राइट आंसर होगा बी शिमला में। दो मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जनजातीय लोगों के सामाजिक आर्थिक उत्थान के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार ने कौन सी प्रथम जल परियोजना कार्यान्वित की? तो इसका सही आंसर होगा यह है ए रोंगटोंग, और ये कहाँ पड़ती है? तो ये है आपका लाहौल एंड स्पीति में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 88, बिलासपुर और हिंदू रियासतों के बीच युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो इसका सही आंसर है ए 630 एडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दतारपुर रियासत की स्थापना किसने की? तो इसका सही आंसर होगा ये है डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि दतार चंद ने जो है इस रियासत की संस्था जो स्थापना की थी, तो डी जो इसमें आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिमाचल प्रदेश की प्रथम विधानसभा में कितने सदस्य थे? तो ये है आपका ए आंसर सही, छत्तीस। ये क्वेश्चन भी जो है आपके प्रीवियस एग्जाम में आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत के वाइसराय का भूतपूर्व निवास कौन सा था? तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन है ये है डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि जो भूतपूर्व निवास था उसका नाम था वाइसरॉय वाइसरॉय रीगल लॉज, और जो करंटली वाइसरॉय जो रीगल लॉज है ये आपका शिमला में है, और ये बन चुका है I I S Indian Institute of Advance Study. तो डी जो है इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, व्लादिवोस्तोक किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका जो सही आंसर है आपका ये है ए, पेट्रोलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, केरल की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो बी जो है इसमें आपका सही आंसर होगा अनाईमुड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत के प्रथम सिख राष्ट्रपति कौन थे? तो ज्ञानी जैल सिंह, बी जो है इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस भारतीय राज्य में केवल एक राज्यसभा सीट है? तो मणिपुर, गोवा, मिजोरम, इन सभी में जो है एक राज्यसभा सीट है, तो इन सभी मतलब ऑल ऑफ these जो है डी जो इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और संगठन के बारे में बताता है? तो 109 का आपका जो राइट आंसर होगा ये होगा डी, सॉरी ये होगा आपका ए, अनुच्छेद 124। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस पंचवर्षीय योजना अवधि के दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था उत्पन्न अवस्था में प्रविष्ट हुई? तो 110 का आपका जो राइट आंसर होगा ये होगा बी, चौथी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, गज सिकंदरी किस दिल्ली सुल्तान ने प्रारंभ किया? तो 98 का आपका राइट आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये शुरू किया था सिकंदर ने, सिकंदर ने जो था ये शुरू किया था, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ए निकेतन प्रसिद्ध यात्री किस देश से संबंधित है? तो ये है रूस से, तो ए जो इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विशिष्टाद्वैत की संकल्पना किसने दी? तो इसका जो आपका सही आंसर होगा, सौ क्वेश्चन है आपका, हंड्रेड तो क्वेश्चन है, इसका है रामानुज, डी जो है इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 101 नंबर, प्लासी की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? तो 101 इसका है सही ऑप्शन आपका ए, सतारह सौ सत्तावन एडी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस ग्रह में सौर मंडल में सबसे तेज परिक्रमण है? तो ए बुध जो है इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 103 नंबर क्वेश्चन, पृथ्वी के वायुमंडल में कौन सी निष्क्रिय गैस उपस्थित है? तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन होगा ये होगा सी, ए और बी दोनों, ऑर्गन और नियॉन दोनों गैसें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 104 नंबर, ब्लैक रोलर क्या है? तो ये एक तरीके स्थायी स्थानीय पवन है, तो डी जो इसमें आपका सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 111 नंबर क्वेश्चन, सरकार ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना किस वर्ष में प्रारंभ की? तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन है ये ए 2015 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फेमा किस वर्ष में अधिनियमित हुआ? तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन है ये है डी 1999 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, द्रव एवं गैसों में ऊष्मा संचरण किस प्रक्रिया द्वारा होता है? तो 113 का आपका राइट आंसर होगा बी, संवहन यानी कन्वेक्शन, बी जो इसमें आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा पानी पर तैरता है? तो सही जो इसमें आंसर है आपका 114 का ये है डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, घातक रक्ताल्पता किस विटामिन कमी से होता है? मतलब प्रेनिशियस अनेमिया किस कारण होता है? तो 115 का आपका राइट आंसर होगा बी, विटामिन बी ट्वेल्व की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, hundred ratio one twenty one double ratio one forty four ratio, तो इसमें आपका सही आंसर होगा 116 का ये है ए वन सिक्सटी नाइन, एक सौ उनहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इफ द, यदि अंग्रेजी वर्णमाला का दूसरा पक्ष उल्टे क्रम में लिखा जाता है तो दाएं से पंद्रहवां अक्षर क्या होगा? तो इसमें जो आपका सही आंसर है यह है सी एल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 118 क्वेश्चन, यदि एक घड़ी में 12 को एक द्वारा प्रस्थापित किया जाता है, 11 को 2 से, 10 को 3 से और इसी तरह आ, और इसी तरह आगे, तो इस घड़ी में सामान्य घड़ी में तीन बजकर बीस मिनट से संगतता समय क्या होगा? इसमें जो आपका सही आंसर, इसमें जो आपका सही आंसर होगा ये होगा बी दस बजकर चालीस मिनट, बी जो है इसमें आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यदि यहाँ पे दिया है आपका, यदि गणितीय चिन्हों को माइनस को प्लस में और प्लस को जो आपका भाग में और गुना को माइनस में और भाग को गुना में आप आपस में बदला जाता है, तो ये जो आपकी संख्या दी गई है यहाँ पे, इसमें आपका जो आंसर निकल के आएगा वो क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर है 119 का ये है आपका बी 27, 27 जो है इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 120, हर घर नल, नल योजना हाल ही में किस भारतीय राज्य में प्रारंभ हुई है? तो 120 का आपका राइट आंसर होगा ए उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सी फिल्म ताज़ा अकेडमी अवार्ड में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि है? तो सी जलीकट्टू, सी जो इसमें आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 122, किस राज्य ने हाल ही में विवाह के लिए अविधिक धार्मिक संवादों को संवादों को प्रतिबंधित करने के लिए अध्यादेश पारित किया है? तो इसमें आपका सही आंसर है यह है डी उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिख गुरु के शहादत दिन को नवंबर महीने में शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो इसमें आपका सही आंसर है यह ए गुरु तेग बहादुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट आपके इंग्लिश के क्वेश्चन हैं, तो which is the antonym to strident, तो इसमें आपका सही आंसर होगा 124 का, यह है आपका बी प्लीजेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका one word substitution for a thing liable to to be easily broken is, तो सही जो इसमें आंसर है आपका ये है बी डक्टाइल। तो आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका मेरे को आंसर पता नहीं है, अगर आपको पता होगा तो कमेंट सेक्शन में मेरे को जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका fate smiled dash him on all his ventures, तो बी जो है इसमें आपका सही आंसर होगा ऑन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका चौमासा में समास है तो कौन सा समास है, तो 128 का आपका सही आंसर होगा द्वंद्व समास ए। नेक्स्ट है आपका कौवा का पर्यायवाची है, तो बी करठ जो है इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 130 जी खट्टा होना मुहावरे का अर्थ है, तो इसमें आपका सही आंसर है डी विरक्ति होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका चोरी में प्रत्यय है तो कौन सा प्रत्यय है, तो ई जो है इसमें आपका सही आंसर होगा डी। सो गाइस हमने इस क्वेश्चन पेपर का जीके सेक्शन डिस्कस कर लिया है और आपके आने वाले एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे ये जीके के क्वेश्चंस, तो ज़रूर इन क्वेश्चंस को ज़रूर याद कर लीजिएगा। और अगर कोई क्वेश्चन का आंसर मैंने गलत बताया होगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं उस क्वेश्चन के आंसर को पिन कर दूंगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को ज़रूर जो है लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप चाहें तो मेरा Telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पर जाकर मेरा Telegram channel जो है ज्वाइन कर सकते हैं। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।